हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम MA History MHI-09 का यूनिट 6 पढ़ने जा रहे हैं, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पूरे यूनिट के अंदर में कितने लेसन्स हैं, उन लेसन्स के बेसिस पे किस तरह के टॉपिक्स बन सकते हैं, उन टॉपिक के बेसिस पे क्या क्वेश्चंस बन सकते हैं, उन क्वेश्चंस के बेसिस पे किस तरह के आंसर हम लिख सकते हैं, पैटर्न क्या हो सकता है उन क्वेश्चंस का, उसके बारे में हम यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। एक तरह का सेलेक्टिव स्टडी होगा जिससे हम कम समय में हर एक चैप्टर को जा सकते हैं, हर एक चैप्टर को विजिट कर सकते हैं, हर एक चैप्टर को स्टडी कर सकते हैं और अपना सिलेबस कंप्लीट कर सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। सबसे पहले दोस्तों मैं यूनिट 6 के बारे में बात करूं तो राष्ट्रीय आंदोलन अपने चरम पर है, ठीक है। भारत छोड़ो आंदोलन और भी कई तरह के मूवमेंट्स हैं वो चल रहे हैं। वहाँ पे भारत के अंदर में अन्य तरह के सामाजिक वर्ग भी है, ठीक है, सामाजिक समूह भी है, उनकी क्या भागीदारी रहती है उस आंदोलन के अंदर में, उसके बारे में हम यहाँ पे हम डिस्कस करने वाले हैं इस यूनिट के अंदर में। तो हमारा जो पहला चैप्टर आता है चैप्टर नंबर 25, जहाँ पे हम बात करते हैं किसानों की, कि किसानों की क्या भागीदारी रहती है राष्ट्रीय आंदोलन के अंदर में। तो जो क्वेश्चन ये बनता है कि राष्ट्रवाद और किसानों का संबंध, ठीक है, या रणनीति क्या थी किसानों को जोड़ने की राष्ट्रवाद से लेकर, उसके बारे में यहाँ पे रहता है। तो यहाँ पे नॉर्मली क्वेश्चन तो बन के आता है कि भैया किसान और राष्ट्रवाद के संबंध को बताइए या रणनीति को बताइए। तो देखो, जो भी आंदोलन चल रहे थे उसमें किसानों की भागीदारी बहुत ज़्यादा थी। जैसे आप बात करोगे कि गांधी जी द्वारा जो चंपारण सत्याग्रह किया गया तो वो किसका आंदोलन था? क्या गांधी जी का था? उसके अंदर में किस वर्ग की भागीदारी थी? तो किसानों की भागीदारी थी, किसानों की जागरूकता की भागीदारी थी और किसान वर्ग सबसे आगे था उस आंदोलन के अंदर में पार्टिसिपेट करने के अंदर में। तो जितने भी आंदोलन हुए तो वहाँ पे किसानों का जब हित की बात की जा रही थी, किसानों की बात की जा रही थी, तो वहाँ पे किसान सब पार्टिसिपेट कर रहे थे। पर नॉर्मली एक विडंबना ये भी है, हम ये देखते हैं कि जो जो दूसरे वर्ग थे, चाहे मजदूर वर्ग हो चाहे किसान वर्ग हो, उनकी बात बहुत कम की जाती है। रीज़न ये रहता है कि लोगों के मन में ये भी था कि जितने भी मूवमेंट्स हो रहे हैं ना, ये हमारे मूवमेंट्स नहीं है, ये सारे उच्च वर्ग के मूवमेंट है, ये दूसरे लोगों के मूवमेंट है, हमारे काम का मूवमेंट नहीं है। जैसे एक एग्जाम्पल यहाँ पे और समझ सकते हो कि जो भी मूवमेंट्स चल रहे थे तो वहाँ पे जो उच्च वर्ग का उसमें दबदबा ज़्यादा था, ठीक है, जो दूसरा वर्ग था उसका दबदबा ज़्यादा था, उसके अंदर में पार्टिसिपेशन ज़्यादा था, तो उसके कारण से ये जो किसान वर्ग था, मजदूर वर्ग था, जमींदार वर्ग था, वो थोड़ा पीछे हटने लगे थे इन चीज़ों से। तो यहाँ पे किसानों की फिर भी भागीदारी हमें देखने के लिए मिलती है। तो यहाँ पे नॉर्मल एक क्वेश्चन बनकर आ जाता है कि राष्ट्रवाद और किसानों का संबंध को बताइए, उसकी रणनीति को बताइए, ठीक है, यहाँ पे एक क्वेश्चन रहता है। अगले चैप्टर की ओर बात करें, चैप्टर नंबर 26, जहाँ पे हम बात करते हैं मजदूर वर्ग का, ठीक है, जो वर्किंग क्लास था उसका क्या पार्टिसिपेशन रहता है। तो यहाँ पे आंदोलन के अंदर में मजदूरों की भागीदारी क्या थी, ये सेम क्वेश्चन बनकर आता है कि मजदूर मजदूर किस तरह से पार्टिसिपेट कर रहे थे। तो कई जगह पे देखा जाता है, कई सारे आंदोलनों के अंदर में मजदूरों की भी मांग की जाती है, जिसके अंदर में जैसे 1937 का चुनाव होता है तो 1937 के चुनाव के अंदर में कांग्रेस पार्टी ये कहती है, ये दावा करती है और उसके ऊपर बेसिस पे चुनाव लड़ती है कि समान वेतन हो, ठीक है। समान वेतन मतलब क्या कि सबको समान वेतन मिले, समान अवकाश मिले, वेतन के समान ही अवकाश भी दिया जाए, ठीक है। और रोजगार की बात की कर जाती है, शिक्षा की बात की जाती है, अब मजदूर वर्ग को हर शिक्षा सभी वर्ग का अधिकार हो उसके बारे में बात की जाती है, ठीक है। तो ये चीज़ें के मुद्दे बनते हैं और यहाँ पे मजदूर वर्ग भी इसमें पार्टिसिपेट करते हुए हमें दिखते हैं। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, पूंजीपति वर्ग का। पूंजीपति वर्ग मतलब क्या, जिसके पास पैसा था उस वर्ग का क्या भागीदारी रहा। तो यहाँ पे भी सेम क्वेश्चन बनकर आता है कि आंदोलन के अंदर में पूंजीपति वर्ग की भागीदारी, ठीक है। तो यहाँ पे पूंजीपति वर्ग किस तरह से पार्टिसिपेट कर रहा था तो वो आप यहाँ पे एक्सप्लेन करोगे। और सेम जमींदार वाले का भी सेम ही क्वेश्चन रहता है, पर जमींदार वाले में एक क्वेश्चन ये भी आता है कि इस्तेमारी बंदोबस्त जो सत्रह सौ तिरानवे में लाई गई थी सेवनटीन नाइन्टी थ्री के अंदर में लॉर्ड कर्जन के द्वारा यहाँ पे लॉर्ड कार्निवस के द्वारा यहाँ पे इंट्रोड्यूस किया गया था, ठीक है। तो यहाँ पे टिप्पणी बेस्ड क्वेश्चन आ जाता है कि इस्तेमारी बंदोबस्त होता क्या है उसको बताइए, उसको समझाइए, ठीक है। और अठारह सौ सत्तावन के बाद की जो स्थिति थी जमींदारों की वो बताइए, यहाँ पे दो क्वेश्चन बनकर आता है। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह को देखोगे तो जमींदारों के विद्रोह, जमींदारों के खिलाफ भी वो विद्रोह रहता है, ठीक है, उसमें हर वर्ग पार्टिसिपेट कर रहा होता है। तो अठारह सौ सत्तावन के बाद में जो जमींदार थे उनकी पावर छीन जाती है अंग्रेजों के द्वारा में, ईस्ट इंडिया कंपनी के द्वारा में, और कई सारी चीज़ों में परिवर्तन आता है, ठीक है, कई नई तरह के कानून लाए जाते हैं। तो उसके बाद जमींदारों की स्थिति क्या रही वो यहाँ पे एक क्वेश्चन बनकर आ जाता है। तो इस पूरे यूनिट के अंदर में सिंपल से टॉपिक्स हैं, कुछ खास है नहीं, तो आपको नॉर्मली पढ़ना है, ठीक है, उसके बेसिस पे आंसर लिखना है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये वीडियो एंड होता है और एक रिक्वेस्ट आप सभी स्टूडेंट्स से ही रहेगी कि अगर वीडियो आपके लिए वैल्यूबल लग रही है तो लाइक से सब्सक्राइब जरूर करें। आपका जो भी रिस्पॉन्स रहेगा अच्छा बुरा उसके बेसिस पे ही मैं अगली वीडियो लेकर आऊँगा। तो friends thank you so much for watching me, thank you so much for listening me, bye bye, take care, all the best.